आज का जो वीडियो है होम्योपैथी के लिए या होम्योपैथिक स्टूडेंट्स के लिए, होम्योपैथिक डॉक्टर्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि बहुत सारे बच्चे क्वेश्चन करते हैं कि हमें कौन सा कंप्यूटर लेना चाहिए, हमें कौन से कॉन्फ़िग का कंप्यूटर लेना चाहिए। बिल्कुल उनको समझ में नहीं आता है कि उन्हें कौन सा लेना है, ठीक, नॉलेज नहीं होती है, ठीक है, क्योंकि जिन्होंने यूज़ किया उन्हें नॉलेज तो है, लेकिन जिन्होंने यूज़ नहीं किया उनको नॉलेज नहीं होती है, ठीक है। तो कई बार क्वेश्चंस करते हैं, तो मैं आज आपको बताने वाला हूं कि बेस्ट जो कॉन्फ़िग है उस कॉन्फ़िग को आप लेते हुए या देखते हुए आपको ये लैपटॉप या कंप्यूटर लेना चाहिए, जिसमें आपके होम्योपैथी के जो भी काम हैं, लाइक जैसे आपके सॉफ्टवेयर्स हैं और जो भी काम आपको करना है अपनी डेली रूटीन लाइफ में, क्लिनिक पे, क्लिनिक के जो सॉफ्टवेयर्स हैं वो वहाँ पर इजीली रन हो पाएंगे। वो इसलिए बता पा रहा हूँ क्योंकि मैं, मेरे पास जो लैपटॉप है उसमें मैं इजीली अपने जो क्लिनिक के सॉफ्टवेयर है वो रन कर पाता हूँ, होम्योपैथिक सॉफ्टवेयर्स को रन कर पाता हूँ, और जो होम्योपैथी रिलेटेड जो भी वर्क होता है, सिंपल जो वर्क होता है उसे पूरा उसमें कर पाता हूँ। तो वो पूरा कॉन्फ़िग बताऊंगा, उस कॉन्फ़िग को मैच करते हुए आपको लैपटॉप लेना चाहिए जो आपको फ्यूचर में सालों तक आपको चेंज करने की आवश्यकता नहीं होगी, ठीक है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपको बता दूं, फाइनली आप लोग के लिए आपका app doctor Bhavesh sir classes वो आ चुका है। वो आप मेरे डिस्क्रिप्शन में जाकर उसकी लिंक है, वहां से आप इसको इंस्टॉल कर सकते हैं, ठीक है। उस ऐप में आपको अभी लेटेस्ट में दो से तीन कोर्स आपको मिलेंगे उसमें, और फ्यूचर में आपको लगातार उसमें आपके A I A P G T, P S C, U P S C, N R H M से रिलेटेड जो आपके जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए जो आपको क्वेश्चंस होते हैं, टेस्ट सीरीज होती हैं और जो वीडियोस होते हैं वो उसमें आपको दिख, मतलब आप उसमें आप देख पाएंगे। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि जो बच्चा ऑनलाइन कोचिंग के बारे में सोच रहा है तो वो कांटेक्ट कर सकता है दिए गए नंबर पर। आपको डिस्क्रिप्शन में मैं नंबर दे दूंगा, उसमें आप बात कर सकते हैं। दिन में दोपहर के तीन से लेकर पाँच के बीच में आप बात करके उस कोर्स के बारे में और ऑनलाइन कोचिंग के बारे में आप मेरे से बात कर सकते हैं। जो बच्चा चाहता है, जिसको कोचिंग करनी है, वो लोग मेरे से कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो बहुत सारे बच्चों का क्वेश्चन था कि सर आपका ऐप कब आएगा, तो फाइनली वो आ गया है। तो हम लोग देखते हैं कि हमें कौन सा कंप्यूटर लेना है। कंप्यूटर आपको लेना है तो आपको बता दूं, उसके लिए आपको इम्पोर्टेंट चीज़ पहले क्या होती है, पहला तो उसका आपको प्रोसेसर देखना होता है। सबसे इम्पोर्टेंटली कंप्यूटर में आपको देखना होता है प्रोसेसर। दूसरा उसकी इम्पोर्टेंट चीज़ होती है रैम, जो उसको स्पीड प्रोवाइड करवाती है, ठीक है। और तीसरा होता है आपका इम्पोर्टेंट चीज़ उसमें स्टोरेज, मतलब graphics, sorry hard disk. Hard disk जो होती है, जैसे हमारे कम मोबाइल में होती है, स्पेस की हम बात करते हैं इतने जीबी का स्पेस है, तो वैसे ही लैपटॉप में भी या कंप्यूटर में आपको हार्ड डिस्क की आवश्यकता होती है। तो ये तीन इंपॉर्टेंट चीज़ तो आपको देखना है। इसके अलावा दो चीज़ और होती है, ग्राफिक्स कार्ड एंड विंडो आपको लेना होता है। ग्राफिक्स कार्ड और विंडो आपको लेना होता है। ये पांच इंपॉर्टेंट चीजें हैं, लेकिन पांचों में जो तीन हैं, प्रोसेसर, रैम और हार्ड डिस्क, इस पर पहले हमको फोकस करना है। जब भी आप मार्केट में जाएंगे तो प्रोसेसर आपको I three, I five, I seven मिलेगा। I three, I five, I seven. I three थोड़ा उससे हम बात करें तो आई फाइव और आई सेवन से कंपेयर करें तो सबसे एडवांस, अभी तो आई सेवन से ऊपर भी एडवांस प्रोसेसर आ चुके हैं, लेकिन यदि हम अपनी Homeopathy की बात करें, जो हम सॉफ्टवेयर यूज करते हैं, उसमें आपका I three और आई फाइव से काम हो जाता है। और यदि ज़्यादा ही एडवांस आपको जाना है तो आई सेवन पे आपको जाना पड़ेगा, ठीक है। लेकिन I three से भी काम हो जाएगा और आई फाइव से भी आपका काम हो जाएगा, ठीक है। I three का आप अभी क्या करिए, ट्वेल्थ जनरेशन, आई फाइव का भी आप ट्वेल्थ जनरेशन आप ले सकते हैं, ठीक है। मैं तो आपको बोलूंगा I three या आई फाइव में जाइए, I three का ट्वेल्थ जनरेशन और आई फाइव का भी ट्वेल्थ जनरेशन आप ले सकते हैं। और कौन सी कंपनी का लेना चाहिए आपको? इंटेल सबसे बेस्ट है, इंटेल कंपनी का आपको लेना चाहिए, जो मैंने अपना लैपटॉप में इंटेल का ही लिया हुआ है। तो I three या आई फाइव ले लीजिए, दोनों ट्वेल्थ जनरेशन के होने चाहिए, ये आपको देखना है, और वो इंटेल का होना चाहिए। इसके अलावा दूसरी कंपनी इसके भी आते हैं, लेकिन आपको इंटेल में जाना चाहिए, क्योंकि जो मैं यूज कर रहा हूँ मैं वो आपको बता रहा हूँ, इंटेल का बेस्ट होता है, ठीक है। तो I three, I five, जैसे आप प्रोसेसर की ओर जाएंगे, I three थोड़ा सस्ता होगा, आई फाइव थोड़ा महंगा होगा, आई सेवन और महंगा होता है, ठीक है। लेकिन I three, I five में आपका काम हो जाता है, ठीक। आगे बात करते हैं, ये हो गई प्रोसेसर की। आप I three ले लें, आई फाइव ले लें, ट्वेल्थ जनरेशन आपको लेना है, इंटेल कंपनी का लेना है, ठीक है। दूसरा हम रैम की बात करते हैं। रैम जो है वो आपको चार जीबी या आठ जीबी की कम से कम होनी चाहिए, लेकिन मैं तो ये बोलूंगा कि यदि आज अभी आप लैपटॉप ले रहे हैं तो आपको आठ जीबी की ओर ही जाना चाहिए, आठ जीबी के रैम लेनी चाहिए, क्योंकि वो बेस्ट है, फ्यूचर के हिसाब से भी बेस्ट है। यदि आप इंटरनेट यूज़ कर रहे हैं, इंटरनेट में कोई आप जो भी आप काम कर रहे हैं उसको भी अच्छा काम करने मिलता है, मतलब उससे भी आप इजीली अच्छा काम कर पाते हैं, आपको वो कहीं मतलब प्रॉपर स्पीड प्रोवाइड करवाता है, और जो भी आपके सॉफ्टवेयर हैं वो भी अच्छे उसमें चल पाते हैं। तो आठ जीबी का आपको लेना चाहिए, चार जीबी में भी काम हो जाएगा, लेकिन आठ जीबी आप लेंगे तो सबसे बेस्ट है, ठीक है। तो आपको रैम लेना है आठ जीबी की, चार जीबी की भी चल जाएगी, लेकिन आठ जीबी की ओर आपको जाना चाहिए। अगली बात करते हैं हार्ड डिस्क। हार्ड डिस्क मैं आपको बता दूं, हार्ड डिस्क आपको तो मार्केट में पाँच सौ जीबी की भी आती है और एक हज़ार जीबी की भी आती है। तो आपको तो एक हज़ार जीबी की लेनी चाहिए, क्योंकि ज़्यादा स्पेस तो चाहिए ही चाहिए, ठीक है। एक बार आप अच्छा स्पेस ले लीजिए तो आपको बहुत दिन तक काम पड़ेगा। बहुत सारी बुक्स हैं, बहुत सारे वीडियोस हैं स्टडी वाले जो आप स्टोर करके रखेंगे तो आपको ज़्यादा स्पेस की आवश्यकता होती है, क्योंकि स्टडी आप कर रहे हैं और यदि आप फ्यूचर में आप मतलब अपनी क्लिनिक भी स्टार्ट करेंगे, क्लिनिक में भी हैं आप, तो आपको बहुत सा डाटा स्टोर करके रखना पड़ता है, क्योंकि डॉक्टर को जिनकी लाइफ लॉन्ग पढ़ना होता है तो उसको डाटा स्टोर करके रखना ही पड़ता है। इसके लिए वन जीबी का हार्ड डिस्क लेना चाहिए। 500 जीबी का भी आता है, लेकिन मेरे अनुसार तो 500 जीबी में नहीं जाना चाहिए, 1000 जीबी का उनको लेना चाहिए और वो भी आपको लेना चाहिए एसएसडी। दो प्रकार की हार्ड डिस्क आती हैं, एक सिंपल हार्ड डिस्क होती है, एक होती है एसएसडी। एसएसडी जो होती है बहुत फास्ट वर्क करती है, आपने यहाँ क्लिक किया और आपका जो भी आप ओपन कर रहे हैं वो ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो वन जीबी की हार्ड डिस्क लेनी है, वन सॉरी एक हज़ार जीबी की, या इसे हम बोलते हैं वन टीबी भी बोलते हैं। एक हज़ार जीबी को हम बोलते हैं वन टीबी, वन टीबी, ठीक है, वन टीबी बोलते हैं या एक हज़ार जीबी बोलते हैं। एसएसडी आपको लेनी है, एसएसडी एक हज़ार जीबी की या वन टीबी आपको लेनी है हार्ड डिस्क, ठीक है। यदि नहीं हो पा रहा है, यदि इसमें ज़्यादा आपको लग रहा है पैसे, तो आप पाँच सौ जीबी की भी ले सकते हैं और ये भी आपको एसएसडी आपको लेना है, ठीक है। फिर आगे जाके फिर आपको हो सकता है कि पाँच सौ जीबी की आवश्यकता और पड़े, तो यदि आप नहीं सोच पाए तो पाँच सौ जीबी की अभी ले लें, एसएसडी ही आपको लेनी है, ठीक है। तो वो आपके लिए बहुत अच्छा है, फ्यूचर के हिसाब से बहुत अच्छा है, क्योंकि आज आप लैपटॉप लेंगे तो कम से कम दस साल तो आपको चेंज ना करना पड़े, ऐसा लैपटॉप आपको लेना है तो आपको हार्ड डिस्क लेनी है, एसएसडी लेनी है, पाँच सौ जीबी के ले लो या वन टीबी के ले लो, ठीक है। आगे बात करते हैं ग्राफिक्स कार्ड। वैसे जनरली ग्राफिक्स कार्ड की आवश्यकता तो हमें नहीं पड़ती है, क्योंकि जब आप लैपटॉप लेते हैं तो आपके जो अंदर मदरबोर्ड होता है, जिसमें पूरे जो प्रॉपर मदरबोर्ड जो होता है कंप्यूटर का, उसमें मदरबोर्ड में ऑलरेडी ग्राफिक्स कार्ड लगा होता है। यदि जब आप, आप आई फाइव आई थ्री लेंगे, इंटेल का ट्वेल्व जनरेशन लेंगे, तो ऑटोमेटिकली एक वहाँ बाय डिफॉल्ट जो है कंपनी आपको एक ग्राफिक्स कार्ड देती है जो आपके जनरल यूज के लिए हो जाता है। लेकिन आज के ज़माने में क्या होता है कि एक्स्ट्रा ग्राफिक्स कार्ड वाले लैपटॉप भी आते हैं, तो आप यहाँ पर ग्राफिक्स कार्ड ले सकते हैं दो जीबी का, दो जीबी के ग्राफिक्स कार्ड वाला आपको लेना चाहिए, ठीक है। और दो जीबी का कम से कम तो होना चाहिए, क्योंकि ये आपकी आ, जो आपके जो सॉफ्टवेयर्स होते हैं उसको चलाने में हेल्प करता है, ठीक है, और प्रॉपर उसको फंक्शनिंग करने में हेल्प करता है। इंटेल में जो ओरिजिनल लगा हुआ है अंदर बाय डिफॉल्ट लगा है वो भी आपको काम करेगा, लेकिन ये दो जीबी का आपने एक्स्ट्रा वाला ले लिया तो वो भी आपको बहुत अधिक फायदेमंद होगा। फ्यूचर के अकॉर्डिंग मैं बात कर रहा हूँ, क्योंकि दो चार साल के बाद तो फिर हो सकता है ये दो जीबी एक्स्ट्रा जो ग्राफिक्स कार्ड वाले लैपटॉप आए, तो आपको फ्यूचर को दिख रहा है तो एक बार आप दो जीबी वाला ले सकते हैं। मैंने जो लिया है वो तो फोर जीबी का लिया है, फोर जीबी ग्राफिक्स कार्ड वाला लिया है, लेकिन आपको दो जीबी से भी आप करेंगे तो बहुत अच्छा है, सफिशिएंट है, इनफ है आपके लिए। और लास्ट में बात करेंगे विंडोज़ आपको लेना होता है, ओरिजिनल विंडो आजकल लैपटॉप में साथ में आता ही है, ओरिजिनल विंडो आपको लेना होता है। इलेवन विंडो अभी इलेवन, टेन, इलेवन या जो भी लेटेस्ट होता है वो आपको लेना होता है, वो ओरिजिनल विंडो आपको लेना होगा, वो लैपटॉप में मिलता ही है। ओरिजिनल लीजिए आप, बेस्ट फंक्शनिंग देता है, वो आपके प्रोसेस के लिए या आपके लैपटॉप के फंक्शनिंग के लिए या आपके सॉफ्टवेयर के लिए बहुत अच्छा होगा। तो इस प्रकार से ये पांच इंपॉर्टेंट चीज़ पे आपको ध्यान देना है, ठीक है।
क्योंकि मैं कंपनी के बारे में नहीं बोलूँगा, लेकिन ये पांच कोई भी कंपनी का आप लें तो उसमें आप प्रोसेसर ले लें I three, I five, twelve generation, Intel का होना चाहिए, रैम आठ जी बी की ही लीजिए आप मेरे अनुसार तो, ठीक है। ग्राफिक्स कार्ड कम से कम दो जी बी वाला हो, ठीक है। विंडो आप ओरिजिनल ले लें जो मिलता ही है, और हार्ड डिस्क आप पाँच सौ जी बी की एस एस डी या एक हज़ार जी बी की एस एस डी आप ले सकते हैं। मेरे अनुसार तो एक हज़ार जी बी की ओर जाना चाहिए। एक बार लेंगे तो कम से कम आठ दस साल आप फ्री हो जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। बिल्कुल लेटेस्ट आपको फंक्शनिंग देगा और आपके जो सॉफ्टवेयर है वो इजीली आप रन कर पाएंगे और जो भी आप काम करना है वो इजीली कर पाएंगे, ठीक है। इसके अलावा भी कोई क्वेश्चन हो तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं और जिसका आंसर मैं आपको कमेंट करके दे दूंगा, या फिर आप व्हाट्सएप पे भी आप मुझे बात कर सकते हैं तीन से पाँच के बीच में। और मैंने आपको बताया कि जो मेरा ऐप है उसको आप इंस्टॉल कर सकते हैं, जिसके लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वो आप वहाँ से क्लिक करके डाउनलोड अपने मोबाइल में इंस्टॉल करके वीडियोस आप मेरे ऐप के द्वारा देख सकते हैं।